सभी विद्यार्थियों का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो RO ARO 2024 और यूपी पी PCS जो परीक्षा होने वाली है आपकी 27 अक्टूबर, इसके लिए करंट अफेयर की सीरीज लेके आए हैं हम। देखिए, एक से इकतीस जनवरी तक 2024 तक के जो महत्वपूर्ण इवेंट हुए थे, जो इंसिडेंट हुई हैं, उन की क्लास हम आपको देने जा रहे हैं करंट अफेयर के अंतर्गत। तो चलिए देखते हैं। Current AFFAIRS JANUARY 2024 का पहला प्रश्न है कि जनवरी 2024 में राजस्थान में संयुक्त सैन्य अभ्यास सदा तनसीर में किन दो देशों ने भाग लिया था? सदा तकसीर में भाग लिया था भारत और सऊदी सऊदी अरब में। नोट कर सकते हैं, सदा तनसीक में भारत और संयुक्त अरब ने संयुक्त रूप से राजस्थान में संयुक्त सैन्य अभ्यास में भाग लिया था। नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीपीएफ अन्य सहायक बलों के बीच किस दल ने सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल का पुरस्कार जीता था? तो ये जीता था आपका बी ऑप्शन, दिल्ली पुलिस की महिला मार्चिंग टुकड़ी ने जीता था। न्यायाधीशों के तीन पैनल ने गणतंत्र दिवस परेड के लिए तीन तीनों सेनाओं की मार्चिंग टुकड़ियों में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीएपीएफ अन्य सहायक बलों की मार्चिंग टुकड़ियों को और विभिन्न राज्य केंद्र शासित प्रदेशों और मंत्रालयों की झांकियों के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने के पश्चात उन्होंने ये निर्णय लिया कि दिल्ली पुलिस की महिला मार्चिंग टुकड़ी को मिला था सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल का पुरस्कार। छब्बीस जनवरी की परेड की बात करें तो भारत में पहली बार हिम तेंदुए की जनसंख्या आकलन एस पी ए आई के अनुसार भारत में हिम तेंदुओं के अनुमानित कुल कितनी संख्या है? तो ये है 718। भारत में पहली बार हिम तेंदुए की आबादी का आकलन एस पी ए आई तीस जनवरी 2024 को जारी किया गया था। भारत में पहली बार हिम तेंदुए की जनसंख्या का आकलन के लिए भारत में हिम तेंदुए की जो अनुमानित संख्या हमने आपको बता दी है 718। अगला है, भारत में हिम तेंदुआ जनसंख्या आकलन के अनुसार भारत में किस राज्य में हिम तेंदुओं की संख्या सबसे अधिक है? 718 है। किस सबसे अधिक कहाँ? लद्दाख में है। लद्दाख में सबसे अधिक है चार सौ सत्रह, चार सौ सत्तर, ठीक है, चार सौ सत्तर, चार सौ सतहत्तर है लद्दाख में सबसे ज़्यादा, ठीक है, सबसे अधिक लद्दाख में चार सौ सत्तर। उसके बाद है उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम और जम्मू कश्मीर में 718 कुल संख्या है, ठीक है, पीछे हमने आपको बताया था हिम तेंदुआ की कुल संख्या है 718 और सबसे अधिक संख्या है लद्दाख में चार सौ चार सौ सत्तर। बीटिंग द रिट्रीट प्रत्येक वर्ष किस स्थान पर आयोजित की जाती है? बीटिंग द रिट्रीट ये विजय चौक नई दिल्ली में। 29 जनवरी 2024 को बीटिंग द रिट्रीट समारोह ने में नई दिल्ली के विजय चौक पर पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के समापन को चिन्हित किया। संगीत में प्रदर्शन में भारतीय सेना, नौसेना, वायुसेना, दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सी ए पी एफ के बैंड इसमें शामिल हुए। तो विजय चौक नई दिल्ली में बीटिंग द रिट्रीट का आयोजन किया जाता है।
परिच्छेद में उल्लिखित सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? सर्वोच्च कमांडर इसमें कौन होता है सशस्त्र बलों का? वो होता है भारत के राष्ट्रपति को सभी सेनाओं का कमांडर के रूप में जाना जाता है। रोहन बोपन्ना की उपलब्धि का क्या महत्व है? वह पुरुष युगल पुरुष युगल में विश्व नंबर वन रैंकिंग तक पहुँचने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी हैं। तैंतालीस वर्ष की उम्र में बोपन्ना पुरुष युगल में विश्व नंबर एक रैंकिंग हासिल करने वाले अब तक के सबसे उम्रदराज खिलाड़ी हैं। तो ये है ये आपका सबसे उम्रदराज भी हैं, सबसे एजेड भी हैं, नंबर वन भी हैं। भारत में टेनिस के ग्रैंड स्लैम विजेता कौन है? वो हैं आपके लिएंडर पेस, महेश भूपति, सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना। वह लिएंडर पेस, महेश भूपति, सानिया मिर्जा के साथ रैंकिंग में शीर्ष पर पहुँचने वाले चौथे भारतीय टेनिस खिलाड़ी हैं। ग्रैंड स्लैम विजेताओं का नाम देखिए, ये आपके हैं, नोट कर लीजिएगा ये लिएंडर पेस, महेश भूपति, सानिया मिर्जा, रोहन बोपन्ना। 2024 में राष्ट्रीय ओपन पुरुष युगल टेनिस चैंपियनशिप किस जोड़ी ने जीता था? तो ये जीता था रोहन बोपन्ना और मैट एबडेन ने। तो रोहन बोपन्ना और मैट एबडेन ने ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष युगल टेनिस चैंपियनशिप में एक टीम के रूप में अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीता था। ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस चैंपियनशिप 2024 के पुरुष एकल फाइनल में कौन विजयी हुआ? तो ये विजय हुए थे जैनिक सिनर। जैनिक सिनर ने 28 अगस्त 2024 को ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस चैंपियनशिप के पुरुष एकल फाइनल में जीत उन्होंने हासिल की थी। जैनिक सिनर 1976 में एड्रियानो पनेटा के बाद ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहले इतालवी व्यक्ति बने। हाल ही में किसने नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली? नीतीश कुमार ने। जदयू नेता ने 28 जनवरी 2024 को नौवीं बार बिहार के मुख्य पद मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी उन्होंने नौवीं बार 28 जनवरी को। उस भारतीय क्रिकेटर का नाम क्या है जिसने 2023 में ICC one day player of the year का खिताब जीता? क्रिकेट लवर्स के लिए है विराट कोहली। विराट कोहली ने आईसीसी अवार्ड्स 2023 में one day men's player of the year का पुरस्कार जीता। वह चौथी बार है जब उन्होंने यह सम्मान प्राप्त किया है। उससे पहले उन्होंने ICC man of the player मिला था, बारह में मिल चुका है उनको, सत्रह में मिल चुका है, अठारह में मिल चुका है और उनको 2023 में मिला। ठीक, भारत के महान महान खिलाड़ी। अगला देखेंगे 2024 के गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि कौन हैं? ये हैं आपके एमुएल ई मैनुअल मैक्रोन। तो उसको बोल लीजिएगा ई मैनुअल मैक्रोन। परेड में मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन हैं, जिन्होंने भारत की का सांस्कृतिक विविधता, एकता, सैन्य ताकत और बढ़ती नारी शक्ति पर प्रकाश डाला उन्होंने। सी नंबर ऑप्शन, फ्रांस के राष्ट्रपति।
2024 के गणतंत्र परेड का जुड़वा थीम क्या थी? जुड़वा थीम ये थी विकसित भारत और भारत लोकतंत्र और मातृका। विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका। जनवरी 2024 में भारतीय वायुसेना के लिए अभ्यास डेजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया? डेजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया था? ये आपका बी है, फ्रांस और संयुक्त राज्य बी। भारतीय वायुसेना ने 23 जनवरी 2024 को अरब सागर के ऊपरी फ्रांसीसी वायु और अंतरिक्ष बल संयुक्त राज्य अरब अमीरात वायुसेना के साथ अभ्यास डेजर्ट नाइट का आयोजन किया। अभ्यास डेजर्ट नाइट फ्रांस और संयुक्त राज्य अमेरिका अरब अमीरात प्लस भारतीय वायुसेना के साथ इनका अभ्यास हुआ। राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को मनाते हैं। भारत में लड़कियों की सहायता और अवसर प्रदान करने के लिए प्रतिवर्ष 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। हलवा समारोह निम्नलिखित से किस घटना संबंधित है? ये है भारत में बजट तैयार करने की प्रक्रिया से संबंधित है। अंतरिम केंद्रीय बजट 2024 के लिए बजट तैयारी प्रक्रिया के अंतिम चरणों को चिन्हित करने के लिए हलवा समारोह 24 जनवरी 2024 को नॉर्थ ब्लॉक में हुआ। पराक्रम दिवस का क्या महत्व है? 23 जनवरी 2024 को भारत के ने देश के स्वतंत्रता संग्राम के सबसे प्रमुख शख्सियतों में से एक जो थे नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127वीं जयंती मनाई। बोस की अदम्य भावना, भारत की स्वतंत्रता में उनके अमूल्य योगदान को सम्मान करने के लिए इस दिन को पराक्रम दिवस या और साहस दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आपका क्या है, ए ऑप्शन हो जाएगा इसमें। अगला अगला देखिए, आज़ाद हिंद फौज का नारा क्या था? जय हिंद। कर्पूरी ठाकुर भारत के किस राज्य से थे? कर्पूरी ठाकुर वही बिहार के थे। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। कर्पूरी ठाकुर ने अपने मुख्यमंत्री काल में कौन सी प्रमुख पहल लागू की थी? तो उन्होंने सबसे पहले उन्होंने किया था जमींदारी प्रथा का उन्मूलन। बिहार के मुख्यमंत्री ने ये रहे थे 1970 से इकहत्तर में तक और 77 से उन्नासी के रूप में कर्पूरी ठाकुर में भूमि सुधार, शिक्षा और गरीबी उन्मूलन के लिए अभूतपूर्व पहल की थी। उन्होंने जमींदारी प्रथा को समाप्त करने के लिए लड़कियों के लिए मुफ्त शिक्षा और सकारात्मक कार्रवाई नीतियों के माध्यम से सामाजिक समानता को बढ़ाने के लिए प्रसिद्ध रूप से उनको याद किया जाता है। तो मेनली उनको क्या है, जमींदारी प्रथा का उन्मूलन, ठीक है, इस ऑप्शन के हिसाब से। साथ में उन्होंने क्या किया था, लड़कियों के लिए मुफ्त शिक्षा किया था, ठीक है, और सामाजिक समानता इसके लिए भी काम किया था। कर्पूरी ठाकुर बिहार के।
अगला है 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह का मुख्य नेतृत्व किसने किया था? प्रधानमंत्री मोदी जी ने। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा समारोह संपन्न हुआ, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवनिर्मित मंदिर में अनुष्ठानों का नेतृत्व किया था और गर्भ गर्भगृह में रामलला की मूर्ति का अनावरण किया था। संयुक्त राज्य अमेरिका सॉरी संयुक्त राष्ट्र महासंघ महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष कौन हैं? तो अठहत्तरवें सत्र संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष जो हैं डेनिस फ्रांसिस। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस 22 जनवरी 2024 को भारत की पाँच दिवसीय यात्रा पर नई दिल्ली उन्होंने विजिट किया था। एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीता था वो था थे मान सिंह। मान सिंह ने 22 जनवरी 2024 को हांगकांग में आयोजित मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीता था। इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में पुरुष युगल के फाइनल में कौन हार गया था? देखिए 21 जनवरी 2024 को इंडिया ओपन बैडमिंटन में पुरुष युगल फाइनल में सात्विक साई राज, रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी हार गए थे। तो ये ऑप्शन आपका होगा ए। इंपॉर्टेंट है ये, नोट कर लीजिएगा। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार निम्नलिखित में से किस श्रेणी में प्रदान किया जाता है? कला और सांस्कृतिक बहादुरी, नवाचार, सामाजिक सेवा और खेल। प्रधान राष्ट्रपति प्रधानमंत्री मुर्मू राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 22 जनवरी 2024 को नई दिल्ली में 19 असाधारण बच्चों को राष्ट्रपति बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। पुरस्कार विजेताओं को देश के सभी क्षेत्रों से चुना गया। कला और संस्कृति, बहादुरी, नवाचार, सामाजिक सेवा और खेल में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए मान्यता दी गई। खेलो इंडिया यूथ गेम की 2024 की मेजबानी कौन कर रहा है? ये तमिलनाडु कर रहा है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 का छठा संस्करण है, 19 जनवरी 2024 को शुरू हुआ। और 31 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 19 जनवरी 2024 को शुरू हुआ, इसका छठा संस्करण मतलब सिक्स सीजन कह सकते हैं हम, सिक्स सेशन, और 31 जनवरी 2024 को समाप्त हुआ। इस वर्ष का के आई वाई जी तमिलनाडु राज्य के चार शहरों में होगा, चेन्नई में, कोयम्बटूर में, चेन मदुरई में और तिरुचि में ये खेल आयोजित किए जाएंगे। गणतंत्र दिवस समारोह के हिस्से के रूप में भारत पर्व 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये लाल किला नई दिल्ली में। पर्यटन मंत्रालय ने तेईस से इकतीस जनवरी तक दिल्ली के लाल किला के सामने लान और ज्ञानपथ पर गणतंत्र दिवस समारोह के हिस्से के रूप में कार्यक्रम भारत पर भारत पर्व का आयोजन किया।
नए दिशा निर्देशों के अनुसार कोचिंग सेंटरों में नामांकन के लिए छात्रों की न्यूनतम आयु देखिए सोलह वर्ष रखी गई है। न्यूनतम नामांकन आयु कोई भी कोचिंग सेंटर सोलह वर्ष से कम उम्र के छात्रों का नामांकन अब नहीं कर सकता नए दिशा निर्देशों के अनुसार। विकसित भारत संकल्प यात्रा का प्राथमिक प्राथमिक जो उद्देश्य है, एलिमेंट्री पर्पज है विकसित भारत संकल्प यात्रा, वो है जागरूकता पैदा करना और विकास और कल्याणकारी योजनाओं में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना। सी ऑप्शन। ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण क्या था? सीमा विवाद। ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया हमलों में मध्य पूर्व में अस्थिरता को लेकर चिंता बढ़ा दी थी। बौद्ध धर्म का जन्म किस देश में हुआ? बौद्ध धर्म का जन्म भारत में हुआ। ठीक है, अधिक से अधिक विद्यार्थियों को कवर करना है प्रश्न, इसलिए थोड़ा फास्ट पढ़ रहे हैं। आप पॉज कर सकते हैं जो क्वेश्चन आपको नोट करना हो। एशियाई बौद्ध सम्मेलन फॉर पीस ABCP की बारहवीं महासभा का उद्घाटन 17 जनवरी 2024 को नई दिल्ली में भारत के उपराष्ट्रपति जगदीश धनखड़ द्वारा किया गया। जनवरी 2024 में विंग्स इंडिया 2024 कार्यक्रम कहाँ आयोजित हुआ? ये आयोजित हुआ बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद में। विंग्स इंडिया 2024 कार्यक्रम 18 जनवरी 2024 को हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर शुरू हुआ। बारहवीं शताब्दी का श्री जगन्नाथ मंदिर किस शहर और किस राज्य में स्थित है? यह है Puri Orissa. S M P P Puri के बारहवीं सदी के श्री जगन्नाथ मंदिर के आसपास एक विशाल परिधि विकास परियोजना है। तो बारहवीं सदी का जगन्नाथ मंदिर किस शहर और किस राज्य में स्थित है आपको मालूम होगा, ये पुरी पुरी उड़ीसा में है। नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत में गरीबी दर की में कितनी गिरावट दर्ज की गई है? देखिए उनतीस प्रतिशत से लगभग ग्यारह प्रतिशत। नीति आयोग के अनुसार पिछले नौ वर्षों में भारत में लगभग पच्चीस करोड़ लोगों ने खुद को गरीबी से बाहर निकाला है, ऐसा आंकड़ा है नीति आयोग का। उल्लिखित नौ वर्षों की अवधि में गरीबी दर उनतीस प्रतिशत से घटकर ग्यारह प्रतिशत हो गई है। ठीक है, ये उनतीस प्रतिशत पहले गरीबी दर थी, अब इसको नीति आयोग कह रहा है कि ग्यारह ग्यारह प्रतिशत रह गई है। वर्तमान में भारत में नीति आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में कौन कार्यरत हैं? तो जो सीईओ हैं वो हैं आपके B B V R Subrahmanyam. ठीक है, नीति आयोग के सीईओ हैं बी वी आर सुब्रमण्यम ने इस बात पर जोर दिया कि आठ से नौ वर्षों में आठ से नौ वर्षों में पूर्ण गरीबी को आधे से कम करना एक उल्लेखनीय उपलब्धि है, जो दुनिया के सामने अपने एस डी जी लक्ष्यों की दिशा में भारत की प्रगति को दर्शाता है। अगला देखेंगे प्रश्न।
जनवरी 2024 में फीफा फुटबॉल पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता था? लियोनेल मेसी ने जीता था। लियोनेल मेसी ने लंदन में फीफा फुटबॉल पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ फी, फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता था। मेसी ने पिछले चार वर्षों में तीसरी बार ये पुरस्कार हासिल किया। इंपॉर्टेंट है, चार वर्षों में इसको में तीसरी बार उनको ये पुरस्कार मिला है, सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी 2024। जनवरी 2024 में पुरस्कार समारोह में किस महिला फुटबॉल खिलाड़ी को सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया? सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी मेसी बताया। अब देखिए महिला है एटेना बोनमती। स्पेन और बार्सिलोना की स्ट्राइकर एटेना बोनमती को सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला पुरस्कार खिलाड़ी का पुरस्कार उनको दिया गया। मकर संक्रांति, पोंगल, उत्तरायण, माघ बिहू त्योहारों का क्या महत्व है? मकर संक्रांति, बिहू, पोंगल इस फसलों के त्यौहार हैं, जैसे मकर संक्रांति, पोंगल, उत्तरायण और माघ बिहू। पंद्रह जुलाई 2024 को देश के विभिन्न हिस्सों में मनाए गए। ये त्यौहार सर्दियों के अंत और लंबे दिनों की शुरुआत का प्रतीक है। श्री राम मंदिर जन्मभूमि परिसर में रामलला विराजमान के लिए प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम कब घोषित किया, कब शुरू हुआ? ये 22 जनवरी 2024 को। श्री राम जन्मभूमि परिसर में रामलला विराजमान के लिए प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम 16 जनवरी 2024 से शुरू हो रहा है, हो गया था। तो यह कार्यक्रम 21 जनवरी तक चले चला चला, जबकि अभिषेक 22 जनवरी को हुआ। ठीक है, ये सब कार्यक्रम आयोजित हो चुके हैं। विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक कहाँ हो रही है? ये हो रही है दावोस, स्विट्जरलैंड में। ये हो चुकी है विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक 15 जनवरी 2024 को स्विट्जरलैंड के दावोस में दावोस में आयोजित हुई। उद्देश्य क्या था और विषय क्या था? विश्व आर्थिक मंच की चौवनवीं वार्षिक बैठक का विषय था विश्वास का पुनर्निर्माण, reconstruction of trust. Malaysia Open super 1000 में पुरुष युगल फाइनल में भारतीय खिलाड़ी कौन थे? ये थे सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। 14 जनवरी 2024 को मलेशिया ओपन सुपर 1000 की पुरुष युगल फाइनल में सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी को करीबी हार का उनको सामना करना पड़ा था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 14 जनवरी 2024 को रानी मार्गरेट द्वितीय के बाद डेनमार्क के नए राजा के रूप में कौन नियुक्त हुआ? Prince Frederik X.
प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाभियान के लाभार्थी कौन हैं? ये हैं आपके विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह पीवीटीजी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाभियान के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना गरीबों को एक लाख अभ्यर्थियों को उन्होंने इसकी पहली किस्त दी थी। भारत के सबसे लंबे पुल का क्या नाम है? ये नाम है आपका अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी न्यासा सेवा अटल सेतु। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 जनवरी 2024 को भारत के सबसे लंबे पुल अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी न्या न्याहवा सेवा अटल सेतु का उद्घाटन उन्होंने किया। आकाश एनजी मिसाइल प्रणाली की प्राथमिक क्षमता क्या है? यह है उच्च गति फुर्तीले हवाई खतरों का अवरोधन। सी आकाश एनजी एक अत्याधुनिक मिसाइल प्रणाली है जो उच्च गति फुर्तीले हवाई खतरों के रोकने में सक्षम है। इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है उड़ीसा में। डीआरडीओ ने 12 जनवरी 2024 को आईटीआर चांदीपुर में एक नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। अगला है, सत्र के दौरान अंतिम बजट कौन पेश करेगा? यह है आपका वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन जी। राष्ट्रीय युवा दिवस प्रतिवर्ष क्यों मनाया जाता है? स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में। राष्ट्रीय युवा दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है बारह जनवरी को। स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। पश्चिमी दुनिया में वेदांत और योग के भारतीय दर्शन के परिचय में कराने वाले वो प्रमुख व्यक्ति थे। जनवरी 2024 में किस आतंकवादी समूह ने सोमालिया में संयुक्त राष्ट्र के हेलीकॉप्टर पर उन्होंने कब्जा कर लिया था? अल शबाब। तो 10 जनवरी 2024 को सोमालिया में अल शबाब लड़ाकों ने संयुक्त राष्ट्र के एक हेलीकॉप्टर पर उन्होंने कब्जा कर लिया था। विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व स्तर पर हिंदी भाषा के उपयोग को बढ़ावा देने के लक्ष्य के लिए यह दिन प्रतिवर्ष मनाया जाता है 10 जनवरी 2024। Vibrant Gujarat vibrant Gujarat global summit 2024 के मुख्य अतिथि के रूप में किसने भाग लिया? वाइब्रेंट गुजरात में संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति क्या नाम है? आबू और अबू धाबी के शासक शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, इन्होंने मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया। भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच गहरे संबंधों का प्रतीक है। उनको वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट में मुख्य अतिथि के रूप में उनको स्थान मिला था।
नासा के आर्टेमिस कार्यक्रम का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? नासा के आर्टेमिस कार्यक्रम को अपनी योजनाओं को स्थित कर दिया, जिसका उद्देश्य मनुष्य को चंद्रमा पर भेजना है। बी, इंसानों को चंद्रमा पर भेजना। Vibrant Gujarat global trade show के उद्घाटन में किन दो देशों के राष्ट्रपति उपस्थित थे? ये थे मोजाम्बिक और तिमोर लेस्ते। 9 जनवरी 2024 को गांधीनगर में vibrant Gujarat global trade show का उद्घाटन किया गया। इस कार्यक्रम में मोजाम्बिक के राष्ट्रपति फिलिप न्यूसो, तिमोर लेस्ते राष्ट्रपति और जोस रामोस होर्टा गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने इनमें भाग लिया था। वाइब्रेंट नहीं गैब्रियल अटल किस उम्र में भारतीय आधुनिक फ्रांसीसी इतिहास में सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने? चौंतीस वर्ष। चौंतीस वर्ष की उम्र में गैब्रियल अटल आधुनिक फ्रांसीसी इतिहास में सबसे कम उम्र के उन्होंने प्रधानमंत्री के रूप में पद ग्रहण किया। लगातार चौथी बार बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? शेख हसीना को। K G D W N ninety eight बटे टू ब्लॉक कहाँ स्थित है? जहाँ ओ एन जी सी जनवरी में क्लस्टर टू परियोजना के तेल उत्पादन कार्य शुरू करेगा। बंगाल की खाड़ी में स्थित है। Oil and natural gas commission ने बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन में अपनी क्लस्टर टू परियोजना से तेल उत्पादन शुरू किया है। वरुण तोमर ने ओलंपिक कोटा स्थान सुरक्षित करने के लिए किस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था? पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल में अरुण तोमर ने ओलंपिक कोटा स्थान सुरक्षित करने के लिए उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। डी ऑप्शन है, 10 metre air pistol Varun Tomar. Esha Singh ने ओलंपिक कोटा स्थान सुरक्षित करने के लिए किस स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था? जीता था महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में जीता था ईशा सिंह ने। दिसंबर 2023 में भारत मालदीव संबंधों में गिरावट का क्या कारण था? ये है प्रधानमंत्री मोदी की माल लक्षद्वीप यात्रा के बारे में अपमानजनक टिप्पणी। प्रधान पीएम मोदी के लक्षद्वीप यात्रा के बारे में अपमानजनक टिप्पणी। 2023 में मालदीव के तीन उप उप मंत्रियों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लक्षद्वीप की दो दिवसीय यात्रा के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की। इसे एक पर्यटक आकर्षण के रूप में प्रसारित किया। इससे भारत मालदीव संबंधों में खटास आ गई। भारत सरकार ने इस मामले मुद्दे को मालदीव के सामने उठाया, जिसके बाद मालदीव सरकार ने तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया।
किस संस्थान ने अपने ओपीडी ब्लॉक में देश का पहला स्मार्ट लैब शुरू किया? एम्स नई दिल्ली में अपने ओपीडी ब्लॉक में देश की पहली स्मार्ट लैब इसको स्थापित किया है। दुबई में रिकॉर्ड सेटिंग कॉन्सर्ट के दौरान सुचेता सतीश ने कितनी भाषाओं में गाना गाया था? कॉन्सर्ट के दौरान उन्होंने अभूतपूर्व 140 भाषाओं में गाना गाया था। Record setting concert Sucheta Satish 140 भाषाओं में गाना गाना गाया। लैग्रेंजियन पॉइंट एल वन क्या है? एल वन देखिए, एल वन एक बिंदु जहां गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी और सूर्य के बीच संतुलन पर तक पहुंचते हैं, इसको कहते हैं एल वन। एल वन। अगला है, सोमालिया के तट के पास अपहृत मालवाहक जहाज को बचाने के लिए किस विशिष्ट कमांडो इकाई ने ऑपरेशन चलाया था? यह मार्कोस। मालवाहक जहाज एम वी लीला नोरफोक को 4 जनवरी की रात सोमालिया के तट के पास से अपहरण कर लिया गया था। अगला है, 2024 में टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप वेस्टइंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका में कब आयोजित किया जाएगा? ये है आपका बी, एक जून से उनतीस जून 2024 तक ये हो चुका है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने 2024 टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप के लिए समूहों की घोषणा कर दी है। यह टूर्नामेंट संयुक्त एक जून से उनतीस उनतीस जून 2024 तक आयोजित किया गया। वेस्टइंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका ने इसका आयोजन किया। जनवरी 2024 में बिम्सटेक के महासचिव का पद किसने ग्रहण किया? इंद्रमणि पांडे ने ग्रहण किया। हाल ही में सरकार द्वारा लॉन्च किया गया प्री राना क्या है? प्री राना क्या है? प्री राना, देखिए प्री राना है आपका एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम है। प्रेरणा भारतीय शिक्षा प्रणाली के सिद्धांतों और जिसको कहते हैं प्रेरणा ऐप, मूल्य आधारित शिक्षा के दर्शन के रूप में अनुसार जैसा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में उल्लिखित है। प्रेरणा का फोकस क्या है? प्रेरणा का फोकस है विद्यार्थियों के नेतृत्व गुणों को विकसित करना। अगला है कारपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन के लिए किस कंपनी को राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार प्राप्त हुआ? यह है B, Odisha mining corporate limited. Odisha mining corporate limited को कॉरपोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेल को प्रोत्साहित की श्रेणी में पुरस्कार मिला।
बेंगलुरु में जैन डीम्ड यूनिवर्सिटी को राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 में किसके लिए सम्मानित किया गया? उभर, इसमें उभरती और युवा प्रतिभाओं को पोषण करना, ठीक है। चलिए देखते हैं। अगला है India international jewellery trade show का सोलहवां संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? ये मुंबई में आयोजित हुआ। क्या चीज़? India international jewellery trade show. विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? विश्व ब्रेल दिवस ये मनाया जाता है चार जनवरी को। चार जनवरी विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। ब्रेल क्या है? ब्रेल लिपि। ब्रेल लिपि देखिए, अंधों और दृष्टिबाधित लोगों के लिए एक स्पर्शनीय लेखन प्रणाली है। इस दिन का उद्देश्य नेत्रहीनों और दृष्टिबाधितों के लिए संचार पद्धति के रूप में ब्रेल के महत्व को प्रति जागरूकता बढ़ाना है। एनसीसी का पूर्ण रूप क्या है? एनसीसी नेशनल राष्ट्रीय कैडेट कोर कहते हैं ना। एनसीसी के महानिदेशक कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीर गुरपाल सिंह ने सांस्कृतिक आदान प्रदान कार्यक्रमों के माध्यम से राष्ट्रीय एकता और विविधता में एकता को बढ़ावा देने के शिविर के लक्ष्य पर प्रकाश डाला। भारत में ट्रक ड्राइवरों के व्यापक प्रदर्शन का मुख्य कारण क्या है? हालिया आपराधिक संहिता, ठीक है। हाल ही में अधिनियमित भारतीय न्याय संहिता नामक आपराधिक संहिता के तहत हिट एंड रन मामले में क्या जुर्माना है और जेल की अवधि क्या निर्धारित की गई है? ये देखिए, सात लाख रुपए जुर्माना है या दस साल की जेल है। इसी का विरोध कर रहे थे ट्रक ड्राइवर लोग। सात लाख का जुर्माना और दस लाख की जेल। एम एस किसने प्राप्त किया जिस 2024 में स्वामीनाथन पुरस्कार? ये मिला था प्रोफेसर बी आर कंबोज को। B R Kamboj. जनवरी 2024 में राजस्थान में भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास का क्या नाम है? इसका नाम है डेजर्ट साइक्लोन। Desert cyclone. किस भारतीय राज्य ने 2024 के पहले दिन 108 स्थानों पर एक साथ सामूहिक सूर्य नमस्कार का गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? ये गुजरात में बना आपका। गुजरात ने 2024 के पहले दिन 108 स्थानों पर एक साथ सामूहिक सूर्य नमस्कार का Guinness book of world world record बनाया।
ब्रिक्स समूह की स्थापना सबसे पहले कब हुई थी और कौन से देश इसके संस्थापक देश थे? 2006 में ब्राजील, रूस, भारत और चीन के साथ गठित था ब्रिक्स। ब्रिक्स समूह शुरुआत में 2006 में ब्राजील, रूस, भारत और चीन द्वारा गठित किया गया था। 2010 में दक्षिण अफ्रीका को शामिल करने में से के साथ इसका विस्तार हुआ, तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। एक जनवरी 2024 को ब्रिक्स समूह में शामिल होने वाले नए सदस्य कौन हैं? नए सदस्य देखिए, मिस्र हैं, इथोपिया हैं, ईरान है, सऊदी अरब हैं, संयुक्त अरब अमीरात। मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। विस्तारित रूप, विस्तारित रूप जो है इसको है तो ब्रिक्स प्लस हो जाएगा इसका नाम। सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं डॉक्टर अरविंद पनगड़िया। सोलहवें वित्त आयोग में ऋत्विक रंजन पांडे की क्या भूमिका है? इनको सचिव नियुक्त किया गया है। आईएएस अधिकारी ऋत्विक रंजन पांडे को सचिव बनाया गया है। इसरो द्वारा लॉन्च किए गए एक्सरे पॉलीमीटर सैटेलाइट का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? इस, इसका प्राथमिक उद्देश्य है ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण करना है, बी ऑप्शन। तो चलिए विद्यार्थियों, ये कुछ प्रश्न थे, काफ़ी हमने आपको बता दिए। जनवरी 2024 की करंट अफेयर के थे ये। R O A R O U P P C S में प्रश्न आपकी मदद करेंगे। वीडियो विद्यार्थियों से शेयर करिए, बहुत मेहनत लगती है बनाने में, और मिलेंगे क्वेश्चन इसमें से आपके, आप नोट्स बना लीजिए। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का एक कलेक्शन था। चलिए फिर मिलते हैं। आ, हम आपको फरवरी, मार्च, अप्रैल 2024 की बात करें कि करंट अफेयर देंगे। बने रहिए चैनल पर Daynight Classes पे। नमस्कार।